हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे S T A versus Z A S full stats plus info, यानी कि star C C versus Zagreb Sokol के बीच जो ग्रुप ई का मैच नंबर टू खेला जाना है। star cc जो है वो लक्समबर्ग की टीम टीम है, zagreb sokol जो है वो क्रोएशिया की टीम है। दोनों टीमें लगभग एक जैसी है, कहीं ना कहीं star cc थोड़ी सी जो है मुझे zagreb sokol से स्ट्रॉन्ग लग रही है। ग्रुप ई के मैच नंबर टू रहने वाले, ये EUROPEAN CRICKET LEAGUE T10 की सीरीज चल रही है। तेरह मार्च को ये मैच शाम छः बजे से स्टार्ट हो जाएगा। वेन्यू सेम रहेगा, पिच रिपोर्ट भी सेम है, जहाँ पे आपको बैटिंग फ्रेंडली विकेट दी जाएगी और वैसे डेथ बॉलर जो कि अच्छा खासा यहाँ पे डेथ में गेंदबाजी करेंगे प्लस पेस करेंगे। इनके अलावा जो अच्छा स्विंग क्वालिटी प्लेयर्स है जो कि अच्छे स्पिन करते हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। फोकस जो करनी है प्ले स्टेट्स पे करनी है। एवरेज स्कोर यहाँ पे एक सौ पाँच के आसपास देखेंगे, बट इस मैच में आपको थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैचेस भी दिख सकते हैं। जो जरूरी रहेगा वो रहेगा last time update final team. इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। आपको लिंक से आना, विदाउट लिंक के आते हो सकता है कि आप गलत चैनल में चले जाएंगे। ये हमारे फ्री चैनल से जुड़ने का एकमात्र जरिया है। बाई चांस अगर आपको लिंक काम नहीं कर रही है तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा जो है इंस्टाग्राम और Twitter का जो है आईडी मिलेगा, आप वहाँ पे हमको मैसेज कर सकते हैं, वहाँ से आपको लिंक सेंड कर दी जाएगी, वहाँ से वर्क करेगा लिंक। बाकी देखिए बात कर लेते हैं star cc की। तो star cc की टीम जो है आप देखेंगे तो इनके तरफ से शिवकरण गिल जो कि हाई चांस है ओपन करते हैं, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं। लास्ट सीजन इन्होंने सात मैचेस खेले थे ईसीएल के अंदर, लास्ट के तीन मैचेस आप यहाँ पे देख सकते हैं। समझना कैसे है, एक एक लिखा हुआ है यानी कि ओपन आया, जहाँ पे दो लिखा हुआ रहेगा तो भी आप समझ लीजिए कि वो ओपन आया क्योंकि वो नॉन स्ट्राइक एंड पे गए थे। अट्ठाईस रन सोलह गेंद में प्लस दो गेंद, जीरो पॉइंट दो है इसलिए दो गेंद दो रन जीरो यहाँ पे ये विकेट है। ये कौन से ओवर डाले थे, दसवां ओवर डाले थे। इसी प्रकार से आप यहाँ पे चार चार गेंदों में एक ओवर तेरह रन एक विकेट, कौन सा ओवर डाले थे, छठा ओवर डाले थे। जहाँ पे आपको आठवां दसवां और नौ और यहाँ पे सातवां नौवां जो बॉलर देखते हुए आपको देखने मिले यहाँ पे लिखा हुआ, इसका मतलब वो डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं। जैसे ये दसवां किए थे तो ये दो ही बॉल डाले थे, डेथ में गेंदबाजी करने आए थे। तो इसी प्रकार से देखिए मैं हमने ईसीएल लिख रखा हूँ, यानी कि सात मैचेस में ईसीएल के अंदर एक सौ पैंतालीस रन बनाए थे, हाईएस्ट स्कोर फोर्टी एट का, एवरेज चौबीस का और चार पॉइंट दो ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट लिए थे। चार इनिंग्स, चार आई फोर लिखा हुआ यानी कि चार इनिंग्स का मतलब क्या हुआ, सात में से चार मैचेस में ही इन्होंने बॉलिंग की थी, बाकी तीन मैचेस में नहीं किए थे। इकोनॉमी ग्यारह पॉइंट एट जीरो रही थी। इकोनॉमी जितना कम रहेगा यानी कि बॉलर उतना अच्छा है, इकोनॉमी जितना ज़्यादा है इतना इसका मतलब है कि बॉलिंग में इनको रन पड़े हैं। बाकी यहाँ पे इनके रोल है right hand batsman, right arm medium, ये इनकी एज है। टी टेन के अंदर एज बहुत बड़ा मैटर करता है क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी प्लस जो है यहाँ पे खिलाड़ी खेल जाते हैं, फिफ्टी प्लस के जो एज के रहते हैं वो भी खेलते हैं और कभी-कभी सोलह साल के भी खेल जाते हैं। तो ये चीज़ें भी यहाँ पे मैटर करती है। बाकी ई सी सी दो हज़ार बाईस जो रिसेंट टाइम में खेले, यहाँ पे नौ मैचेस खेले थे, एक सौ चौवालीस रन बने थे, हाईएस्ट स्कोर थर्टी फोर का, पाँच विकेट लिए थे, economy ten point three four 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 की रही थी।
तो ईसीसी में तो ठीक ठाक किए थे, बाकी इंटरनेशनली इन्होंने अपने देश के लिए जो है ग्यारह मैचेस में 208 रन बनाया, हाई स्कोर 47 का है, 26 ओवर की गेंदबाजी का छः विकेट लिए। तो ये आपको जो है थोड़ी बहुत गेंदबाजी के बल्लेबाजी के साथ साथ ओपनिंग बल्लेबाजी तो देंगे, इसके अलावा थोड़ी सी गेंदबाजी भी देंगे। सीबीसी ट्राई कर सकते हैं। अब जो है रिसेंट टाइम में जो ये लोग टी टेन खेल के आए हैं, ये आप जानना भी ये भी जरूरी है, क्योंकि रिसेंट टाइम में कैसा फॉर्म है आप यहाँ पे देखेंगे तो इन्होंने लास्ट के तीन मैचेस में ओपन की है टी टेन के अंदर, क्लब सी लिखा हुआ है यानी कि आर एफ लिखा हुआ है, यानी कि recent form club T ten के अंदर सी टी टेन लिखा हुआ है। एक ओवर की गेंदबाजी की है, बाकी चार मैचेस खेले हैं, एक ही ओवर की गेंदबाजी की है, तो गेंदबाजी कम कर रहे हैं, बिल्कुल ट्राइबल रहने वाले हैं। विजय कुमार देसाई की बात कर ले तो ये पिछले सीजन जो है नंबर तीन चार पाँच छः पे आ रहे थे, सात मैचेस खेले थे, तैंतालीस रन ही बनाए थे, बारह ओवर की गेंदबाजी करके चार विकेट लिए। बट रिसेंट टाइम में जो क्लब टी टेन खेले हैं यहाँ पे सारे मैचेस में ओपन आए हैं, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं, एक से दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे हैं। तो ये खिलाड़ी मुझे लगता है सीबीसी के एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, बिल्कुल आप ट्राई कर लेंगे क्योंकि रिसेंट टाइम में इन्होंने अच्छा किया है। हाई स्कोर थर्टी सिक्स का है, तीन विकेट भी लिए हैं, तो ये खिलाड़ी अच्छा कर सकते हैं। विजय कुमार देसाई का ध्यान रखना है। अद्वैत मनपल्ली देखिए पिछले सीजन ये ओपन कर रहे थे बट उतना कुछ खास कर नहीं पाए थे, सात मैचेस में उनहत्तर रन ही बनाए थे, हाई स्कोर चौबीस का रहा था। बाकी इंटरनेशनली सात मैचेस में पैंतालीस रन बनाया, हाई स्कोर बाईस का है। रिसेंट टाइम में ये नंबर पाँच छः पे बल्लेबाजी कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं इनको थोड़ा सा नीचे जो है बैटिंग ऑर्डर जा सकता है, विजय कुमार देसाई ओपन कर सकते हैं। एहसान आफ्ताब जिस प्लेयर पर आपको देना ध्यान देना है वो आपके लिए गेम चेंजर रहेंगे, बिल्कुल आप इनको जो है टीम में ट्राई कर सकते हैं, आपके लिए एक अच्छी पिक रहेगी। एहसान आफ्ताब बैटिंग सेक्शन में मिलेंगे। रिसेंट टाइम में क्लब टी ट्वेंटी के एक मैच खेले हैं टी टेन के, जहां पे पाँच रन बनाए हैं और दो ओवर की गेंदबाजी की है, दो विकेट लिए हैं। वहीं क्लब प्लस डोमेस्टिक टी ट्वेंटी के अंदर इन्होंने जो मैचेस खेले हैं लास्ट के पाँच मैचेस आप यहाँ पे जो है देख सकते हैं। बल्लेबाजी से भी इन्होंने अच्छा किया है, गेंदबाजी भी ठीक ठाक कर रहे थे। न्यू बॉल से बॉलिंग करते हैं आपको दूसरा चौथा या पहला तीसरा ओवर करते हुए दिख जाएंगे। Watch out for this players, आपके लिए अच्छा कर सकते हैं। जो प्लेयर्स आपके टीम में बिल्कुल होने चाहिए, आप सबसे पहले जो इस पे इस टीम के जो मेन प्लेयर जो है और मेन ऑलराउंडर आप कह ले तो वो है जतिन मंडल। इनके ये सबसे बेस्ट प्लेयर इस क्लब के हैं जतिन मदन, जिनका सिलेक्शन बहुत ही कम है। सबसे फर्स्ट चॉइस आपके पास यही होनी चाहिए। ई सी एल दो हज़ार बाईस में सात मैचेस खेले थे, एक सौ सड़सठ रन बनाए थे, हाईएस्ट को फोर्टी नाइन का रहा था और सात विकेट भी लिए थे पूरे ओवर करके, लगभग पूरे चौदह ओवर किए थे। रिसेंट टाइम में भी देखेंगे तो इन्होंने अच्छा किया है। यहाँ पे जो है इनको बल्लेबाजी थोड़ा सा कम मिल रहा था बट इन्होंने गेंदबाजी से शानदार प्रदर्शन किया है। हर एक मैच में डेथ में गेंदबाजी की है, लास्ट के तीन मैचेस में पाँच मैचेस में अंठानवे रन, जिनमें कि एक ही मैच में इनकी 83 की नौक आई है। बाकी मैचेस में इनको जो है बल्लेबाजी मिल नहीं रही थी क्योंकि सामने वाली टीम जो है वीक थी, तो इनके जो ओपनिंग वन डाउन आ रहे थे वही जो है मैच विन करा के जा रहे थे। बाकी इन्होंने सात विकेट भी लिए हैं। एक सी बी सी के सबसे बेस्ट ऑप्शन जतिन मदन रहने वाले हैं इस मैच में।
बाकी रोशन विश्वनाथ थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करते हैं, कभी-कभी वैसे ओपन भी किए हैं ईसीएल के अंदर, नंबर तीन चार पाँच पे आते हैं। इन्होंने सात मैचेस में पैंतीस रन बनाए थे, लगभग एक पॉइंट दो ओवर की गेंदबाजी करके एक विकेट बनाए थे, जिसमें कि इनको इकोनॉमी बहुत ही ख़राब रही थी, लगभग बीस बाईस रन लुटा रहे थे। ईसीसी 2021 में छः मैचेस में एक सौ सत्रह रन बनाए, इंटरनेशनली पाँच मैचेस में चौदह रन, रिसेंट टाइम में जो है नंबर पाँच पे आके एक मैच में बीस रन बनाए थे। बाकी छः मैचेस खेले, पंचानवे रन बनाया, हाईएस्ट स्कोर फोर्टी सिक्स का है और एक इनिंग्स में एक ओवर की गेंदबाजी यहाँ भी किए थे जिसमें दस रन दिए थे। एवरेज से ही प्लेयर है, ट्राई करना चाहते हैं बिल्कुल कर सकते हैं। प्रांजल शाह दो हज़ार बाईस क्लब टी ट्वेंटी टी टेन के अंदर दो मैचेस खेले हैं, जहाँ पे इक्कीस और चार किए हैं, एक ओवर की गेंदबाजी किए थे। एवरेज से ही प्लेयर है, ट्राई करना चाहते हैं आप सिर्फ जीएल में ट्राई करेंगे। मणिकंदन बालू 2022 क्लब टी टेन के अंदर सिर्फ बल्लेबाजी किए हैं, चार मैचेस में अठारह रन बनाए, हाईएस्ट स्कोर सोलह का है। डोमेस्टिक के अंदर आठ मैचेस में एक सौ इकतीस रन, हाईएस्ट स्कोर छप्पन का है, एवरेज छब्बीस का, एक हाफ सेंचुरी है। संभवपुरी जो कि आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक रहेगी इस मैच में, ध्यान रखिएगा इसका सिलेक्शन बहुत ही कम है। ईसीसी 2021 में जो कि बड़ा टूर्नामेंट होता है यूरोपियन नेटवर्क का, वहाँ पे इन्होंने छः मैचेस में तीन ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट लिए थे, इकोनॉमी ख़राब रही थी, बट I think कि यहाँ पे ये अच्छा कर सकते हैं क्योंकि ये सिर्फ ईसीसी के टूर्नामेंट खेले हैं और वो एक बड़ा टूर्नामेंट होता है, वहाँ पे जो है अच्छे अच्छे प्लेयर्स की जो है वहाँ पे प्रदर्शन ख़राब हो जाती है क्योंकि बहुत ही हाई लेवल का वो क्रिकेट होता है। रिसेंट फॉर्म में देखेंगे क्लब टी टेन के अंदर इन्होंने डेथ में सारे मैचेस में गेंदबाजी किए हैं, आठवां और दसवां। पहले गेंदबाजी आती है आपके टीम में बिल्कुल होने चाहिए, आपके लिए डिफरेंशियल गेम चेंजर पिक रहने वाली है। चार मैचेस में लगभग पूरे ओवर करके पाँच विकेट लिए है, इकोनॉमी टेन पॉइंट जीरो जीरो की रही है, यानी कि टेन की रही है। खिलाड़ी है शानदार, बिल्कुल आपके लिए डिफरेंशियल पिक बनने वाली है। मयंक नगायच जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करेंगे, बैटिंग सेक्शन में उपलब्ध है। ई सी एस वगैरह नहीं खेले हैं, बट इन्होंने जो है क्लब लेवल पे अच्छा किया है। तीन मैचेस में पूरे छः ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट लिए, इकोनॉमी शानदार रही है, बिल्कुल ट्राई करने चाहिए। हाई सिलेक्टेड जा रहे हैं और बॉलिंग के ये बल्लेबाजी वगैरह बहुत ही कम करते हैं, आपको एज ए बैट्समैन he, as a bowler ही खेलते दिखेंगे। डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में चार मैचेस में पूरे ओवर किए हैं, छः विकेट लिया है, यहाँ पे थोड़ा सा रन भी बनाया, हाईएस्ट स्कोर थर्टी नाइन, तो थोड़ी सी बल्लेबाजी भी कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। हरपाल सिंह अगर खेलते हुए तो मैं ज़्यादा ध्यान दूंगा नहीं, पिछले सीजन सात मैचेस में इनसे चार ओवर की गेंदबाजी करवाई गई थी, तीन विकेट लिए थे, बट इनको एक एक ओवर ही गेंदबाजी करवाई जाती है। रिसेंट टाइम में छः मैचेस में मात्र दो ओवर की गेंदबाजी की है, इनको इग्नोर ही करेंगे। ऋत्विज तुमर देखिए पिछले सीजन ईसीएल के अंदर इनको जब भी गेंदबाजी दी गई थी तो इन्होंने अच्छा किया था, और रिसेंट टाइम में इनसे जब भी गेंदबाजी दी गई है इन्होंने ख़राब ही किया है। दो मैचेस में दो ही ओवर डाले हैं, इकॉनमी साढ़े तेरह की रही है, कुछ खास कर नहीं पाए हैं। पिछले सीजन वैसे बॉलिंग जब जब मिली थी इन्होंने अच्छा किया था, डेथ में गेंदबाजी करवा लेते हैं। आपके लिए अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो सिर्फ जीएल में ही ट्राई करेंगे, और ऐसे सिलेक्शन इनका भी ठीक ठाक है, ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। राहुल शाह जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग के लिए ही जाने जाते हैं। छः मैचेस पिछले सीजन खेले थे जहां पे विकेट इनको नहीं मिली थी, इकॉनमी बहुत ही ख़राब रही थी। रिसेंट टाइम में पाँच मैचेस में छः ओवर की ही मात्र गेंदबाजी की है, पाँच विकेट लिए, मैं इनको भी इग्नोर कर रहा हूँ। अंश त्रिवेदी जो कि एक यंग प्लेयर है, मात्र उन्नीस साल का है, ये आपके लिए जो है मेरे ख्याल से उतना कुछ खास करेंगे नहीं। ECL 2022 में तीन मैचेस खेले थे, जहाँ पे चार ओवर की गेंदबाजी करवाई गई थी, एक विकेट लिए थे, इकोनॉमी तेरह की रही थी। ईसीसी 2021 और 22 में खेल चुके हैं, जहाँ पे आठ मैचेस में लगभग दस ओवर की गेंदबाजी की, एक विकेट दो लिए है, इकोनॉमी बहुत ही खराब रही है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक मैचेस खेले हैं, एक ओवर किए हैं, पंद्रह रन खा के गए हैं। रिसेंट फॉर्म में देखेंगे तो इनसे एक से दो ओवर की गेंदबाजी करवाई जा रही थी, जहाँ पे चार ओवर की गेंद, चार मैचेस में सात ओवर की गेंदबाजी करके तीन विकेट लिए हैं, यहाँ पे आप रीड कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इनके अगेंस्ट जो खेलेगी zagreb sokol की टीम, जो कि क्रोएशिया से है। इनके तरफ से हाई चांस है कि हरी सती सती देवी ओपन करेंगे, जो कि 2022 में डोमेस्टिक लेवल के जो मैचेस होते हैं, जो अपने घरेलू होम ग्राउंड में खेलते हैं, इन्होंने वहाँ पे खेला है, जहाँ पे सात मैचेस में 200 रन बनाए थे, हाई स्कोर 64 का, एवरेज 33 का, एक हाफ सेंचुरी है। और पूरे ओवर किए थे चौदह ओवर, दो विकेट लिए थे, इकोनॉमी ग्यारह पॉइंट टू वन की रही थी। इकोनॉमी थोड़ी सी महंगी है बट पूरे ओवर कर रहे हैं, ये एक अच्छी बात है, प्लस बल्लेबाजी शानदार कर रहे हैं, ये एक अच्छी बात है। बिल्कुल आपके टीम में होने चाहिए, आप सीवीसी भी ट्राई कर लेंगे। अब इस लेवल पे क्या करेंगे कहना मुश्किल है, सिर्फ ई सी सी ई सी एस ही खेले हैं। सागर मंजूर देखिए हो सकता है कि ओपन आ जाए, बट इनका रिकॉर्ड बहुत ही ख़राब है। दस मैचेस ई सी एस के 2022 में खेले हैं, जो कि I think सितंबर अक्टूबर में ही खेला गया था। एक सौ तैंतालीस रन बनाए थे, हाई स्कोर थर्टी सिक्स का है, कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, एक एवरेज से ही प्लेयर है। जो प्लेयर पर आपका ध्यान देना है, जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे, सैम हॉकटन, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म स्लो बॉलिंग करते हैं। ECL के अंदर छः मैचेस पिछले सीजन खेले थे, अड़सठ रन बनाए थे, हाई स्कोर तैंतीस का था। दो एक मैच में दो ओवर की गेंदबाजी किए थे, जहाँ पे इनको सैंतीस रन पड़ गए थे। तो यहाँ पे तो गेंदबाजी ये किए हैं, कुछ खास कर नहीं पाए हैं। वैसे ये ज़्यादातर पिछले बहुत अभी कुछ जो है पिछले साल से ये विकेट कीपिंग करना छोड़ दिए। पहले ये सिर्फ विकेट कीपिंग ही करते थे, अभी ये एज ए बैट्समैन खेलते हैं और इसी कारण से ये कभी-कभी बॉलिंग करने आ जाते हैं। अभी देखेंगे ECL के बाद जो इन्होंने घरेलू पे ECS खेले हैं, वहाँ पे इन्होंने बॉलिंग अच्छे खासे किए हैं। पाँच नंबर चार नंबर पे आ रहे थे, ये जो है ECL के अंदर ज़्यादातर ओपन कर रहे थे। तो अब इनका जो बैटिंग ऑर्डर कहाँ रहेगा ये प्लेइंग लिस्ट पे पता चलेगा। प्लेइंग लिस्ट कहाँ मिलेगा, टेलीग्राम में मिलेगा। ओवरऑल यूरोपियन के अंदर बत्तीस मैचेस में पाँच सौ बासठ रन है, हाई स्कोर तिरपन का है, दो हाफ सेंचुरी है और सोलह ओवर की गेंदबाजी करके आठ विकेट लिए हैं। ये 2022 में बहुत ज़्यादा बॉलिंग कर रहे थे, हो सकता है कि बॉलिंग कर जाए, विकेट कीपिंग सेक्शन में मिलेंगे, आपके लिए एक अच्छी पिक रहने वाली है। यहाँ पे आपको मिलेंगे अर्पित शुक्ला, जो कि राइट हैंड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं। कभी-कभी ये ओपन करने आ जाते हैं, बट इनसे अभी तक बल्लेबाजी से उतना कुछ खास प्रदर्शन हुआ नहीं है। छः मैचेस में तेईस रन ही बनाए हैं, चार ओवर की गेंदबाजी किए थे पिछले सीजन, एक विकेट लिए थे, इकॉनमी बहुत ही ख़राब रही थी। वहीं 2022 में इन्होंने जो है लास्ट के तीन मैचेस आप देखेंगे तो ओपन आ रहे थे, वन डाउन आ रहे थे, एक एक ओवर की गेंदबाजी दे रहे थे। इक्कीस मैच में एक सौ छप्पन रन है इनके नाम। ओवरऑल यूरोपियन टी टेन के अंदर एक हाफ सेंचुरी है, नौ विकेट है, इकोनॉमी नाइन पॉइंट सिक्स जीरो है। तो बॉलिंग बहुत ही कम करते हैं, इक्कीस में से बारह मैचेस में बॉलिंग किए हैं। जो एक प्लेयर है जिनके अंदर थोड़ी सी क्षमता है कि ये कुछ अच्छा कर जाए, पिछले सीजन एक ही मैच ये दो हज़ार बाईस में ई सी एल के खेले थे, यहाँ पे नंबर चार पे आके बारह बना दिए थे बाईस गेंदों में और एक ओवर की गेंदबाजी किए थे। अब देखना है इस सीजन क्या करते हैं। दो हज़ार बाईस में जो ई सी एस खेले लास्ट के तीन मैचेस आप रीड कर सकते हैं। ओवरऑल टी टेन के अंदर इक्कीस मैचेस में दो सौ बीस रन है, हाईएस्ट का फोर्टी वन का है और लगभग चौबीस ओवर की गेंदबाजी करके सात विकेट लिए। तो बॉलिंग थोड़े से कम ही करते हैं, बट इनका पोटेंशियल है कि नंबर चार पाँच पे बल्लेबाजी या थोड़ी सी गेंदबाजी दे सकते हैं। लेफ्ट आर्म मीडियम बॉलिंग करते हैं। इंटरनेशनली इन्होंने तीन मैचेस खेले, यहाँ पे तीन रन बनाए हैं। जो एक प्लेयर है जिनको आप सी बी सी मैच में कर सकते हैं वो रहेंगे वसाल कमाल। अब आप बोलेंगे इनको सी बी सी करने जैसी तो मुझे कुछ दिख नहीं, तो आपको मैं अभी वो भी दिखाऊंगा। देखिए ई सी एल दो हज़ार बाईस में जब ये खेल रहे थे नंबर नौ आठ दस पे बल्लेबाजी कर रहे थे और दो दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे थे, कुछ मैचेस में डेथ में गेंदबाजी दे रहे थे। चार मैचेस में छः रन थे, सात ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट लिए थे। वहीं अभी जो ई सी एल के बाद जो इन्होंने जो टूर्नामेंट खेले हैं ई सी एस दो हज़ार बाईस में, इन्होंने सारे मैचेस में लगभग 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 आधे मैचेस में इन्होंने ओपन किए हैं और ओपन आके इन्होंने अड़तालीस, इनके अलावा और एक मैच था जहाँ पे इन्होंने चौवालीस, अब बहुत ही तेज़ी से खेले, प्लस दो दो ओवर की गेंदबाजी दे रहे थे। इस कारण से आप इनको कुछ मैच टीमों में आप इनको सी बी सी ट्राई करेंगे, आपके टीम में बिल्कुल होने चाहिए क्योंकि ये बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर रहे हैं। हो सकता है कि डायरेक्टली इनसे ओपन करवा दिया जाए और आपके लिए एक सरप्राइज पिक रहेगी। ओवरऑल यूरोपियन टी टेन के अंदर बाईस मैचेस में एक सौ उन्यासी रन, हाईएस्ट को फोर्टी एट का एवरेज उतना कुछ खास नहीं है क्योंकि कुछ जो है पाँच छः मैचेस में ही लास्ट के इन्होंने ओपन किए हैं, जहाँ पे ओपनिंग करते हुए इन्होंने अच्छा किया। अब यहाँ पे कौन से नंबर पे आएंगे ये प्लेइंग लिस्ट में पता चलेगा। इंटरनेशनली तीन मैचेस में दो ओवर की गेंदबाजी करके विकेटलेस गए, इकोनॉमी नाइन की रही है। सोहेल अहमद देखिए बहुत ही कम बॉलिंग करते हैं, ऑलराउंडर सेक्शन में है, बल्लेबाजी ज़्यादा करते हैं, नंबर तीन चार पे आते हैं। छः मैचेस पिछले सीजन खेले थे, चौंसठ रन बनाए थे, हाइट को छब्बीस का था, एक ओवर की ही मात्र गेंदबाजी किए थे जिसमें कि इक्कीस रन ये दे के गए थे। इस ईयर दो हज़ार बाईस में देखेंगे लास्ट के तीन मैचेस आप रीड कर सकते हैं। बाकी ये इस ईयर दो हज़ार बाईस में ही सिर्फ खेले हैं और बाकी टी टेन नहीं खेले। दस मैचेस में पंचानवे रन, हाइस्ट को ट्वेंटी सेवन का, एवरेज पंद्रह का, आठ ओवर की गेंदबाजी के छः विकेट निकाले। थोड़ी बहुत आपको बल्ले यहाँ पे जो है गेंदबाजी देंगे, बट कितनी गेंदबाजी करेंगे कहना मुश्किल है। ई सी एल में इनको मात्र एक ओवर ही दिया गया था, बाकी डोमेस्टिक सर्किट पे ठीक ठाक बॉलिंग कर लेते हैं। इंटरनेशनल तीन मैचेस में छः रन बनाए हैं, दो ओवर की गेंदबाजी की है, एक विकेट लिए हैं, इकॉनमी ठीक ठाक रही है। सुरेश संगुनम देखिए इनको ओवर नहीं मिलते हैं। ई सी एल के अंदर पाँच मैचेस में मात्र मात्र जो है दो मैचेस में बॉलिंग करवाया गया था तीन ओवर की, जहाँ पे इकॉनमी टेन पॉइंट सिक्स सिक्स की रही थी, विकेटलेस गए थे। इस ईयर दो हज़ार बाईस में लास्ट के तीन मैचेस में देखेंगे तो पाँच ओवर की तो गेंदबाजी की है, मात्र दो विकेट मिले हैं। ओवरऑल यूरोपियन के अंदर इक्कीस मैचेस में मात्र चौदह मैचेस में इनसे बॉलिंग करवाई गई है, चौबीस ओवर की गेंदबाजी करके नौ विकेट लिए, इकोनॉमी ठीक ठाक रही है। आप अगर ट्राई करना चाहते हैं इनको तो जी एल में ट्राई कर सकते हैं।
डेविड स्किनर देखिए तो उतना कुछ खास रिकॉर्ड रखते हैं नहीं। ओवरऑल यूरोपियन टी टेन के अंदर बारह मैचेस में पचासी रन है, ईसीएल के अंदर तीन मैचेस में पंद्रह रन है, बहुत ही नीचे बल्लेबाजी करते हैं, नंबर छः सात आठ पे आपको बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। जय ठाकुर अब देखेंगे तो नौ मैचेस खेले हैं इन्होंने, 2021 में खेले थे, तैंतीस रन बनाए थे और चार ओवर की गेंदबाजी करके दो विकेट लिए थे। इकोनॉमी उतना कुछ खास रहा है नहीं, बॉलिंग उतना ज़्यादा करते हैं नहीं। दिनेश करुप्पासामी देखिए इनसे कभी कभी ओपन करवा दिया जाता है, बट आठ मैचेस में दस रन ही है, विकेट कीपर बल्लेबाज है, मैं ज़्यादा ध्यान दूंगा नहीं। मार्क डेविस अब देखिए इनकी एज देख लीजिए सिक्सटी सिक्स की है। ई सी एल दो हज़ार बाईस में चार मैचेस खेले थे, कुछ किए नहीं थे, और ओवरऑल यूरोपियन टी टेन के अंदर बाईस मैच खेले हैं जहाँ पे मात्र तीन रन इनके नाम है। सुशांत राणा, अली जाफर, जवाहर दानिकुला, जवाहर दानिकुला, देखिए इनमें से मेरे पास जो एक प्लेयर के स्टेट्स नहीं है, वो स्टेट्स किसके नहीं है, अली जाफर के। बट मैं आपको बता दूं अली जाफर इससे पहले जो है ई सी एल दो हज़ार बाईस के जो क्रोएशिया वाली जो सीरीज़ थी उनमें zagreb sokol में ये स्क्वाड में नया, इन स्क्वाड में इनका नाम था, बट ये एक भी मैच खेले नहीं थे। तो ये प्लेयर कैसे होंगे ये कहना मुश्किल है। इनके स्टेट्स जो है अभी फ़िलहाल मेरे पास नहीं है। और मैं आपको बता दूं सुशांत राणा, जवाहर डानिकुला, ये दो प्लेयर्स आपके लिए गेम चेंजर साबित रहेंगे। इनके स्टेट्स अवेलेबल है मेरे पास, ये जब खेलेंगे मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा। ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट काम करके देंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। यही दोनों हैं इस टीम के आपके लिए हीरो बन सकते हैं और यही आपको जीएल में अच्छी विन करा सकते हैं। इसके लिए आपको टेलीग्राम से जुड़ना जरूरी है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। इन दोनों का जो है मैं टेलीग्राम में जब खेलेंगे, मान के चलिए आज ही खेलेंगे तो आज ही पोस्ट करूंगा, या तो फिर जब खेलेंगे तब पोस्ट कर दूंगा। मेरे पास ऑलरेडी अवेलेबल है इनके स्टेट्स, सुशांत राणा और जवाहर का, बाकी अली जाफर के मेरे पास स्टेट्स नहीं है। तो चलिए अब चलते हैं डेमो टीम में, बाकी डिस्कस वहीं पर करेंगे। अभी के लिए मैं विकेट कीपिंग से सर सैम हॉक्टन के साथ जा रहा हूँ। अगर ये विकेट कीपिंग नहीं करते हैं तो ये आपको थोड़ी सी बल्लेबाजी भी देंगे, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। सॉरी, विकेट कीपिंग नहीं करते तो ये आपको गेंदबाजी भी देंगे। बाकी अद्वैत मन्नेपल्ली देखिए ये वन डाउन या तो फिर टॉप फोर फाइव में दिख जाएंगे। एवरेज से ही प्लेयर मुझे उतना कुछ खास लगते नहीं, मैं यहाँ पे एश हॉक्टन के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से मैंने एम नागेश को ले लिया हूँ कि ये दो ओवर की गेंदबाजी देने चाहिए। एम बालू को लोग ले रहे हैं बट यहाँ पे उतने कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। आर विश्वनाथ जो कि बल्लेबाजी के साथ साथ थोड़ी बहुत गेंदबाजी देते हैं, आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं यहाँ से। और उतनी मुझे कुछ खास पिक दिख नहीं है। परंजल साहब भी थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं। डी करोप्पा स्वामी ओपनिंग पे आते हैं बट अभी तक उतना कुछ खास किए नहीं। जो प्लेयर्स एक रहेंगे अगर आफ्ताब खेलते हैं तो ये आपको मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी प्लस दो ओवर की गेंदबाजी दे सकते हैं। एक परसेंट सिलेक्शन है, जीएल में बिल्कुल ट्राई करेंगे। हो सकता है मेरे फाइनल टीम में मैं इनको ले लूँगा। अभी मैं फिलहाल एम नागेश के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से एस करण गिल को मैं ले रहा हूँ क्योंकि ये ओपन आएंगे प्लस आपको थोड़ी बहुत गेंदबाजी देंगे। एस सत्यवती जो कि ओपन आएंगे प्लस आपको दो ओवर की गेंदबाजी देंगे। बी देसाई जो कि वो ओपन आ सकते हैं या तो नहीं तो नंबर चार पाँच पे आएंगे, ओपन या तो नंबर चार पाँच। इनके अलावा थोड़ी बहुत आपको बल्लेबाजी गेंदबाजी देंगे। बाकी अर्पित शुक्ला देखिए वो आपको टॉप फोर फाइव में दिख जाएंगे, ये भी थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं, डिफरेंशियल रहने वाले हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। मेरे टीम में जो यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से जे मदन जो है ना, ये प्लेयर्स मेरे टीम में रहने वाले हैं।
ये प्लेयर्स के बिना मैं जाऊंगा नहीं, मेरे इस टीम में सी बी सी भी रहने वाले। ये बहुत ही तगड़े प्लेयर हैं, मैं इनके बिना जाऊंगा नहीं। जे मदन बिल्कुल मेरे टीम में रहेंगे। यहाँ से ए महेश्वरी एक ऑप्शन है, अच्छा ऑप्शन है, थोड़ी बहुत गेंदबाजी बल्लेबाजी अच्छी कर लेते हैं, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। यहाँ से सोहेल अहमद देखिए थोड़ी बहुत बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों कर लेते हैं, इनको भी ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी मैं सेफ जाते हुए सोहेल अहमद को ले रहा हूँ। बाकी यहाँ से आरपी शुक्ला और ए महेश्वरी भी जीएल की पिक है, थोड़ी बहुत बल्लेबाजी गेंदबाजी कर लेते हैं। यहाँ से मैं देखिए आर तुमर या फिर एस सिंह किसी को मैं इनको नहीं ले रहा, एस सिंह को तो बिल्कुल नहीं लूँगा, आर तुमर थोड़ी बहुत ट्राइबल रहेंगे, थोड़े इनके ओवर करते हैं, ये प्रॉब्लम है। बाकी मैं वसाल कमाल के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पे ये खिलाड़ी मुझे जो है रिसेंट टाइम में बल्लेबाजी के ओपनिंग कर रहे थे, प्लस गेंदबाजी अच्छे खासे कर लेते हैं, मैं इनके साथ जाऊँगा। इनके अलावा मैं संभव पुरी के साथ इस मैच में जाने वाला हूँ, क्योंकि ये प्लेयर जो है ना आपके लिए एक अच्छा काम करके देंगे। डेथ में गेंदबाजी भी रिसेंट टाइम में करते हुए आए हैं। इनके अलावा देखिए मैं एस राणा और जे डानिकुला के साथ जा रहा हूँ। इनके स्टेट्स मैंने प्रोवाइड नहीं किए हैं, खेलते हैं, खेलने के वजह से हाई चांस है, बिल्कुल ये दोनों खेलेंगे, मैं इन दोनों के साथ जाऊंगा। बाकी एक पिक जो है मुझे यहाँ पे आफ्ताब अहमद के साथ जाने का दिल है, ये देखेंगे खेलते भी है या नहीं, मैं लेने की कोशिश ज़रूर करूँगा। हो सकता है मैं यहाँ पे सोहेल अहमद को छोड़ के डायरेक्टली आफ्ताब अहमद को ले लूँ, क्योंकि जो है मुझे लग रही है कहीं ना कहीं कि जो है ये मैच जो है एस star cc की टीम जीतने वाली है। अब यहाँ से देखिए मेरी डेमो टीम कुछ इस प्रकार से बनी है। डेमो टीम में अपनी कैप्टनसी जो जाने वाली है, मेरी कैप्टनसी तीन परसेंट सिलेक्शन जे मदन के साथ जाने वाली है। बीसी के लिए देखिए एस सतीवदी ओपनिंग आ रहे हैं, प्लस दो ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, ये एक बेस्ट ऑप्शन मुझे दिख रहे हैं। इनके अलावा एस पूरी पहले गेंदबाजी आए तो बिल्कुल एक सीबीसी के अच्छे ऑप्शन रहेंगे। एस गिल ओपनिंग कर रहे हैं, प्लस थोड़ी सी गेंदबाजी देंगे, आप इनको सीबीसी कर लेंगे। बी देसाई हो सकता है कि ओपन आ सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, आप इनको भी सीबीसी ट्राई कर लेंगे। एम नागिया दो ओवर की लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स गेंदबाजी करेंगे, बीसी ट्राई कर सकते हैं इनको। जे मदन मेरे कैप्टन से के कैप्टन है। बाकी एस राणा और जे डंकुला का बैटिंग ऑर्डर देखेंगे, उस हिसाब से हम बताएंगे कि इनको सीबीसी करना है या नहीं। इन दोनों के स्टेट्स भी मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। अभी के लिए अपनी कैप्टनसी जा रही है जे मदन के साथ, वाइस कैप्टनसी जा रही है एस गिल के साथ। आप बी सी एस सत्यवती के भी कर सकते हैं। ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आएगी टेलीग्राम में। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और टॉप के कमेंट में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि मैं आपको इस वीडियो के थ्रू कुछ हेल्प कर पाया हूँ। अगर कुछ हेल्प हुई तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर लेंगे, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.